बेसन को पानी में उबालकर आज बनाएँगे बहुत ही यूनिक और नई रेसिपी। गारंटी है फ्रेंड्स, आप लोगों को वीडियो बहुत पसंद आएगा। अगर वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो उसके लिए हमने लिया एक बाउल। अब बाउल में डाल रहे हैं एक कटोरी करीब बेसन। बेसन डालने के बाद इसमें डालेंगे एक चौथाई चम्मच हींग और उसके बाद डालेंगे इसमें आधी चम्मच से भी कम नमक। नमक हमें स्वाद अनुसार डालना है और आधी चम्मच से भी कम हल्दी डाल दिया है। सारी चीज़ें डालने के बाद इसमें डालेंगे पानी। पानी हमें थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है। अब पानी डालते हुए इसको इस मिक्स करते जाना है और इसका हमें पेस्ट बनाकर रेडी करना है। और इसका पेस्ट हमें थोड़ा सा गाढ़ा ही चाहिए, तो आप लोग देख सकते हो मैं इसीलिए थोड़ा थोड़ा करके ही पानी डाल रही हूँ। तो पेस्ट हमारा रेडी है, आप लोग देख सकते हो। अब पेस्ट हमारा इस तरह का कुछ होना चाहिए, तो आप लोगों को भी सेम इसी तरह का पेस्ट बनाना है। और उसके बाद हमने कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए रख दिया था। पानी हमारा गर्म है और गर्म पानी में इस तरह से हमको डालना है। सेम इसी तरह से आप लोग को भी डालना है और कोई झंझट नहीं है और कुछ भी हमें नहीं करना। सेम इसी तरह से बस डालते जाना है। डायरेक्ट बाउल से हम इस कढ़ाई में डालते जाएँगे और गैस को यहाँ पर मीडियम रखेंगे, ना हाई रखेंगे ना स्लो, मीडियम आंच पर ही हमें करना है। और जो हमारा कटोरे पर लगा हुआ है तो इसको इस तरह से हम चम्मच की सहायता से सारा डाल देते हैं। तो इसी तरह से आप लोग भी डालिएगा। और डालने के बाद इसको तीन से चार मिनट तक हमें नहीं छेड़ना है। तीन से चार मिनट बाद आप लोग देख सकते हो इसमें कैसी झाग बन चुकी है। तो अब हमें जो इस ज़्यादा झाग दिख रही है इसकी, उसको निकाल देना है इस तरह से। आप चाहो तो नहीं भी निकाल सकते हो, पर निकाल देंगे तो अच्छा रहेगा। और झाग निकालने के बाद दो से तीन मिनट और पकने दिया था। उसके बाद आप लोग देख सकते हो ये हमारे अच्छे से बॉयल हो चुके हैं। तो अब हम इस तरह से इसको निकाल कर एक बाउल पे रख लेंगे या आप जाली वाली प्लेट पर भी रख सकते हो। मैं अभी बाउल पर रख रही हूँ, उसके बाद इसी उस पर रख दूँगी। तो आप लोग देख सकते हो मैंने बहुत ही आसानी से ये सारे निकाल कर तैयार कर लूँगी इसी तरह से। और निकालने के बाद इसको पाँच से सात मिनट के लिए ठंडा होने के लिए छोड़ दूँगी। पाँच से सात मिनट बाद मैंने एक मिक्सी का जार लिया है और ये अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। तो इसको डालेंगे मिक्सी के जार में। मिक्सी के जार में डालने के बाद इसका ढक्कन बंद करके हमें इसको पीस कर तैयार कर लेना है। इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। उसके बाद हमने मिक्सी का जार फिर से ले लिया है और इसमें डाले हैं दो मीडियम साइज़ के कटे हुए प्याज, थोड़ी सी अदरक और डालेंगे इसमें तीन से चार हरी मिर्च और तीन से चार कली लहसुन और एक मीडियम साइज़ का टमाटर। तो टमाटर को भी मैं कट करके यहाँ पर डाल देती हूँ। आप लोग देख सकते हो इस तरह से हम टमाटर को कट करके डाल देते हैं।
उसके बाद इसको भी ढक्कन बंद करके हमें पीस कर तैयार कर लेना है। तो हम दोनों चीज़ों को पीस कर तैयार कर चुके हैं। आप लोग देख सकते हो। अब हम चलते हैं कढ़ाई की तरफ़। तो कढ़ाई में हमने तेल को गर्म होने के लिए रखा था। तेल गर्म है, उसके बाद हमने आधा चम्मच जीरा डाल दिया है और फिर डालेंगे इसमें दो तेज पत्ता। तेज पत्ते से टेस्ट बहुत ही अच्छा आएगा। उसके बाद जो हमने अभी प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्च और टमाटर का पेस्ट रेडी करके रखा है, उसको डाल दिया है यहाँ पर। और डालने के बाद इसको हम चला देंगे और दो से तीन मिनट अच्छे से पका लेंगे ताकि हमारे सारी चीज़ें अच्छे से पक जाएँ। तो दो से तीन मिनट में ये सारी चीज़ें बहुत ही अच्छे से पक जाएँगी। और गैस को मीडियम टू स्लो रखेंगे। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो ये सारी चीज़ें अच्छे से पक चुकी हैं। तो अब हम क्या करते हैं, इसमें कुछ मसाले डाल देते हैं। तो यहाँ पर हम मसाले डालेंगे। तो मसालों में हम डालेंगे यहाँ पर आधी चम्मच हल्दी पाउडर और डाल डालेंगे एक चम्मच धनिया पाउडर और फिर डालेंगे इसमें आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। उसके बाद डालेंगे इसमें थोड़े से गरम मसाले और सारे मसालों को अच्छे से पका लेंगे। तो इस तरह से चलाते हुए मसालों को भी हमने अच्छे से पका कर तैयार कर लिया। मसाले भी हमारे पक चुके हैं। तो अब हम इसमें ग्रेवी के लिए पानी डाल देते हैं। तो आप यदि गाढ़ी ग्रेवी खाते हो तो थोड़ा कम पानी डालिएगा और पतली ग्रेवी खाते हो तो थोड़ा ज़्यादा पानी डाल दीजिए। तो मैंने यहाँ पर पानी डाल दिया है। पानी डालने के बाद मैं इसमें नमक डाल दी हूँ स्वाद अनुसार और अच्छे से मिक्स कर देंगे। अब मिक्स करने के बाद इसको पकने के लिए छोड़ देंगे। जब तक कि सब्ज़ी में बॉयल ना आ जाए तब तक हमें पकने के लिए छोड़ देना है। तो यहाँ पर हमारी सब्ज़ी में बॉयल आ चुका है। तो अब हमने जो बेसन को पीस कर रखा था उसी बेसन को लेंगे और इस तरह से हमें इसकी पकौड़ियाँ तोड़नी है। डायरेक्ट कढ़ाई में हम पकौड़ियाँ तोड़ेंगे और हमें इन पकौड़ियों को तेल में फ्राई भी नहीं करना पड़ा, सिर्फ़ थोड़े से तेल में सब्ज़ी बनकर तैयार हो रही है। बहुत ही टेस्टी और स्वादिष्ट लगी है। और ये हमारे बेसन पहले से हमने पानी में उबाल कर पका कर लिया, फिर पीसा है तो इससे बेसन का टेस्ट भी बहुत ही अच्छा आएगा और ये सब्ज़ी बहुत ही अलग ढंग से बनकर तैयार होगी। अब फ्रेंड्स, खाने में तो इस सब्ज़ी का जवाब ही नहीं है। सारी सब्जियों को ये सब्ज़ी फेल कर देगी, बहुत ही अच्छी बनती है। तो फ्रेंड्स, आप लोग भी ज़रूर ट्राई करें। तो आप लोग देख सकते हो एक एक करके मैंने सारी पकौड़ियों को यहाँ पर तोड़ दिया है। तो सारी पकौड़ियों को तोड़ने के बाद हम क्या करेंगे, इसको बिल्कुल भी हमें टच नहीं करना है और इसको ढक करके दो मिनट के लिए पकने के लिए छोड़ देना।
तो हम दो मिनट के लिए ढककर पकने के लिए छोड़ दिए हैं और दो मिनट बाद आप लोग देख सकते हो सब्ज़ी हमारे बनकर रेडी है। तो अब हम इसको एक बारी मिक्स कर देते हैं। बहुत ही आसानी से मिक्स करिएगा, नहीं तो पकौड़ियाँ थोड़ी सी छोटी हो गई हैं, आप लोग देख सकते हो ये छोटी हो गई हैं क्योंकि ये थोड़ी सी, ये थोड़ा सा ज़्यादा पक गई हैं। इनको हमने तीन से चार मिनट पका दिया है, इसीलिए छोटी हो गई है। उसके बाद धनिया डाल दिया है और धनिया डालने के बाद अच्छे से मिक्स कर दिया है। बहुत ही अलग ढंग की सब्ज़ी है, ज़रूर बना कर ट्राई करें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करें। चलते हैं।